नमस्कार, आप देख रहे हैं आज तक डिजिटल और मैं हूं आपके साथ अनूप आकाश वर्मा और मेरे साथ हैं क्राइम तक के डिप्टी एडिटर चिराग गोठी। चिराग, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
आज खबर दिल्ली से है। दिल्ली के एक जेलर की हम बात कर रहे हैं। मंडोली जेल में तैनात jailer deepak sharma, जिनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और उस वीडियो में किसी पार्टी में वो गए हैं और उस पार्टी में अपनी जो उनकी पिस्तौल है उसको लहराते हुए और नायक नहीं खलनायक है तू, जो संजय दत्त की फिल्म का गाना है, उस पर वो डांस कर रहे हैं। अब सवाल ये है चिराग कि क्या आ, कोई पुलिस आ, कर्मी या कोई ऑफिसर आ, क्या अपनी सर्विस रिवॉल्वर को लेकर किसी पार्टी में क्या उसकी नुमाइश कर सकता है? गाइडलाइन क्या है? एक। दूसरा, ये जो मंडोली जेल में तैनात jailer deepak sharma है, इनका मैं सोशल मीडिया अकाउंट फिर मैंने इस अपने चर्चा से पहले उसको भी मैंने सर्च किया तो बॉडी बिल्डिंग और तमाम सब चीज़ें हैं। वहाँ तक तो चीज़ें ठीक है भाई, वो आप अपना उसका आप नुमाइश करिए, लेकिन जो पिस्तौल जो किसी खास पर्पस के इस्तेमाल के लिए भारत सरकार की तरफ से आपको मिली है, उसका एक पार्टी में नुमाइश करना, ये इसको लेकर क्या नियम कायदे कानून है? फिर मैं देख रहा था कई मीडिया में बयान भी देते हैं, इंटरव्यूज़ देते हैं, तो वो किस बिहाफ पर देते हैं? क्योंकि अभी तक जो मेरी जानकारी, एक डीसीपी रैंक का अधिकारी ही अथॉराइज्ड पर्सन होता है किसी विषय पर अपनी बात रखने के लिए। तो क्या इनका इनका क्या बैकग्राउंड है, कैसे ये इतना लाइमलाइट में है कि सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं और अब तो जो वीडियो है वो वो तो वायरल ही है।
देखिए, जो वीडियो है सीमापुरी इलाके का है दिल्ली के, जहां पर ये पार्टी करने गए थे और दिख रहा है कि अपने हथियार लहरा रहे हैं। सबसे पहला सवाल तो ये है कि एज अ तिहाड़ ऑफिशियल इनको क्या ये वेपन, ये सुपरिटेंडेंट है, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट है, इनकी जो रैंक है।
हम्म। ये किस रैंक के ऑफिसर है, मतलब क्या है इनका? अच्छा, ठीक है। हम्म।
और मैं आपको बताऊं, जो तिहाड़ में जो
हम्म।
असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट, सुपरिटेंडेंट्स होते हैं वो दिल्ली सरकार के एम्प्लॉयज होते हैं और वो दानिक्स अधिकारी जिनको कहा जाता है, कुछ दानिक्स भी होते हैं और कुछ आईपीएस होते हैं जो कि डीजी हैं इस समय सतीश गोलचा तिहाड़ जेल के।
अच्छा। हाँ, ठीक है। हम्म हम्म हम्म।
अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि आप के पास जो ये वेपन पहले तो आपको मिला हुआ है नहीं मिला हुआ, ये एक जांच की बात है जो दिल्ली पुलिस कर रही है।
ठीक है।
दूसरी इसमें जांच की बात यह है कि आपको जो वेपन मिला है, अगर मान लीजिए नहीं मिला है तो ये किसका वेपन है जो आप ये लेकर घूम रहे हैं, और अगर मिला भी है तो भी आप इस तरह से नहीं कर सकते, ये तो मिसयूज है।
हम्म। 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 किसी निजी किसी निजी पार्टी में तो आप उसकी नुमाइश नहीं कर सकते ना।
कोई भी वेपन की, मान लीजिए वो एक्सीडेंटली चल जाए वेपन, कुछ हो जाए तो आ, कुछ भी हो सकता है।
हम्म। हम्म।
तो एक तो ये जांच की बात है और इसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई है।
हम्म।
तिहाड़ जेल के सीनियर अधिकारियों का कहना है कि अब इसको लेकर बहुत स्ट्रिक्ट हैं वो, और हाँ, और इस पर पूरी इन्वेस्टिगेशन उन्होंने एक बैठा दी है, जांच की जा रही है।
अच्छा। हम्म।
दूसरा, इसमें दिल्ली पुलिस ने भी जांच शुरू कर दी है।
हम्म।
दिल्ली पुलिस ने इस मामले में स्वतः संज्ञान ले लिया है और जो वीडियो है उस पर जो शाहदरा डिस्ट्रिक्ट पुलिस है वो इन्वेस्टिगेशन उसने शुरू कर दी है, क्योंकि ये सीमापुरी इलाका उनके अंडर में आता है और ऐसे में ये पूछा जा रहा है कि भाई ये लाइसेंसी पहले तो वेपन है या नहीं, दूसरा अगर नहीं है, अगर आपका है तो ये आप किस बिहाफ पर ये इस तरह से इसको नुमाइश कर रहे हो, मतलब क्या दिखाना चाह रहे हो आप, क्या दिखाना चाह रहे हो आप कि आपकी बॉडी अच्छी है कि आप आप
हम्म। हम्म। हाँ, इसको इसकी नुमाइश कर रहे हो आप, इसको क्या प्रभाव डालने के लिए आप कर रहे हो, क्या आप शो ऑफ कर रहे हो? ये बॉडी की नुमाइश करने में कोई कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप जो मतलब हाँ।
वो आपकी सेफ्टी के लिए अगर है भी, अगर मान लीजिए लाइसेंस ही है तो वो सेफ्टी के लिए, वो नुमाइश करने के लिए नहीं है। पहली बात, उसका मिसयूज करने के लिए नहीं दिया सरकार ने आपको, अगर दिया है तो। दूसरी चीज, इस पूरे प्रकरण में इससे पहले भी विवादों में आए, जब सुकेश वाला मामला हुआ, हम सबको याद है, जब सुकेश ने आरोप लगाए थे जिसमें कहा था कि ये प्रोटेक्शन मनी मुझसे मांग रहे हैं, और ये कहा, हाँ, और ये कहा था कि आ, मेरे मुझे प्रताड़ित कर रहे हैं।
हम्म। अच्छा, दीपक शर्मा पर। अच्छा,
एक और उन्होंने अधिकारी पर आ, सवाल उठाए थे और दीपक शर्मा पर उठाए थे, और ये कहा था कि आ, नहीं देने पर जान से मारने की धमकी दे रहे हैं और प्रोटेक्शन मनी अपनी मूवी के लिए मांग रहे हैं कि इनको कोई मूवी में आ, जो है।
तो क्या कुछ जान हाँ, मैं इस मैं चूंकि इनका सोशल मीडिया अकाउंट में सर्च करा था तो काफ़ी बिल्कुल मॉडल मॉडल जैसा इनका मिजाज मालूम होता है और उस और ज़्यादा ये प्रभावित भी दिखाई देते हैं।
हम्म।
बॉलीवुड के एक एक्टर ने साहिल खान, उनके साथ भी इनका उनके वीडियोस में देख रहा था। तो तबीयत से मॉडल, पेशे से जेलर।
देखिए, आप अपने पैशन को फॉलो कर सकते हैं, उसमें कोई कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपका काम उससे इफेक्ट होने लग जाए,
हम्म, हाँ, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। मेरे दो सवाल हैं चिराग, मेरे दो सवाल हैं। एक सवाल मेरा ये है कि जो वेपन उनको मिला है या नहीं, वो तो आप खैर उसकी वो नुमाइश कैसे कर सकते हैं, एक सवाल मेरा ये है। दूसरा सवाल मेरा ये है कि वो बाइट कैसे, मीडिया को कैसे इंटरव्यूज किस बिहाफ पर देते हैं? क्या वो मीडिया को इंटरव्यू एक अपनी जो उनकी मॉडल की छवि है उस बिहाफ पर देते हैं, या वो बतौर जेलर वो अपने इंटरव्यू देते हैं? अगर वो बतौर जेलर देते हैं तो क्या वो एथराइज्ड पर्सन हैं? और अगर वो एक मॉडल देते हैं तो उस वक्त क्या जेलर की चर्चा नहीं होती? मतलब मैं उनकी पर्सनैलिटी को समझना चाह रहा हूँ आपसे।
ये मुझे भी थोड़ा विचित्र लगता है मामला, क्योंकि मुझे याद है एक ऑफिशियल बाइट अगर होती थी तिहाड़ जेल से तो सुनील गुप्ता साहब की होती थी, वो पीआरओ थे, या फिर उस समय जो डीजी होते थे उनकी होती थी।
हम्म। हम्म।
बीच में कोई ऐसा अधिकारी नहीं होता था जो मीडिया में आकर बयानबाजी करे, खासकर तिहाड़ जैसे सेंसिटिव जहाँ पर इतने ड्रेडेड क्रिमिनल लॉज्ड हैं और वहाँ पर ऐसे कोई अधिकारी आकर बयानबाजी नहीं कर सकता।
ठीक है। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
ये कैसे करते हैं मुझे नहीं पता इसका, इनको परमिशन है या नहीं है ये भी मुझे नहीं पता, या किसी अधिकारी की अभी तक नजर नहीं पड़ी थी, या अधिकारी इस सेंस में श...
हम्म। अच्छा। हम्म। नहीं, लेकिन बतौर मॉडल तो वो अपने आप को रिप्रेजेंट कर सकते हैं ना कहीं पे भी, किसी भी मीडिया।
नहीं, लेकिन एज अ सरकारी एम्प्लॉय अगर आप हैं, आप सरकार, तो आप कैसे, आप मतलब ये
हम्म। तो मॉडलिंग नहीं कर सकते हैं। बट वो तो मॉडलिंग का मतलब लाइक मॉडलिंग मतलब कि साहिल खान के साथ उनके वीडियोस, उनके अपनी आ,
देखिए किसी का पर्सनल अगर किसी से है वो कोई इशू नहीं है। इशू ये है कि जब वो आ, आपके काम पर रिफ्लेक्ट करने लग जाए, या फिर क्योंकि ये भी बात सामने आई है,
उनकी पहचान है ना। लेकिन देखिए दीपक शर्मा की सोशल मीडिया पर भी तो अपनी एक बॉडी बिल्डर के तौर पर पहचान है ना, बेशक वो पेशे से जेलर हैं या जो भी।
हम अगर किसी संस्थान के साथ जुड़े हैं तो संस्थान उम्मीद करता है कि हम उसके लिए काम करेंगे।
हम्म।
अगर हम बाहर कहीं और काम कर रहे हैं, उससे कुछ अर्निंग कर रहे हैं तो
तो संस्थान फिर एक्शन लेना, फिर अगर संस्थान को दिक्कत है तो संस्थान एक्शन ले, संस्थान हाथ पर हाथ धरे बैठा क्यों है फिर?
ये सबसे बड़ी बात है कि तिहाड़ जेल हाथ पर हाथ धरे बैठा हुआ था पिछले काफ़ी समय से।
हम्म।
अब तो कहा है कि एक्शन लेंगे, पता नहीं लेंगे नहीं लेंगे, लेकिन इतना मुझे समझ नहीं आता कि इतने वक्त से ये कर रहे हैं तो क्या ये मतलब क्या इनको परमिशन मिली हुई है करने की, तो कोई बात नहीं, और अगर नहीं मिली तो फिर क्या किसी अधिकारी को नज़र नहीं आ रही है सब चीज़ें कि भाई ये सब चीज़ें ठीक है, आप मॉडलिंग ये सब चीज़ तो एक जायज़ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इन्होंने अभी पीछे एक मुकदमा दर्ज कराया था एक लेडी के खिलाफ कि इनके साथ पचास लाख की चीटिंग हुई है। ये अभी आ, सोशल मीडिया पर तो एक्टिव रहते, हाँ इनका कहना था।
महिला ने इनके इनके साथ चीटिंग की है। अच्छा, ओके।
इसके अलावा सुकेश ने इनके ऊपर आरोप लगाए थे, इनके डिपार्टमेंट में कई कंप्लेंट्स इनके खिलाफ चल रही हैं, पता नहीं कुछ नहीं हुआ, कुछ भी आज तक सामने नहीं आया।
तो क्या इन, कोई इंक्वायरी हुई उसमें, क्या हुआ?
इसके अलावा क्योंकि वो कैदी है, अगर वो कोई आरोप लगाएगा तो कोई सीरियस लेगा नहीं। दूसरी चीज,
ये भी तो आरोप लगा रहे हैं किसी महिला पर ठगने का।
ठीक है, वो एफआईआर हुई, उसमें जांच चल रही है।
हम्म, अच्छा।
एक इसमें इनके जो डिपार्टमेंट की अगर मैं बात करूं, जो आसपास के जो सूत्र हैं हमारे, जो बताते हैं कि इनका जो सर्कल है वो सर्कल भी में कई ऐसे भी लोग हैं जो क्रिमिनल बैकग्राउंड से हैं, जो इनके सर्कल में हैं।
हम्म। हम्म।
इस तरह की बातें भी, मतलब आप,
मतलब किस टाइप का सर्कल है? मतलब सर्कल क्या, एक तो हम वीडियो देख रहे हैं, ये नाच रहे हैं और तीन आदमी दिखाई दे रहे हैं, आप इस सर्कल की बात कर रहे हैं या या
मैं इस सर्कल की बात नहीं कर रहा, कुछ जो सूत्र बताते हैं हमें, जो इनका सर्कल है वो भी ठीक नहीं है।
सर्कल क्या?
सर्कल इन द सेंस जो इनकी यारी दोस्ती कहें या इनका जहाँ कहें, वो हाँ वो भी ठीक नहीं है।
अच्छा ठीक है, जो इनका फ्रेंडशिप ग्रुप है, ठीक है, जो दोस्तों का ग्रुप है, ओके।
आ, ये बताते हैं कि जिम भी ऑपरेट करते हैं या पता नहीं जिम करते हैं बहुत जिम, कोई कोई उसमें गलती नहीं।
तो उसमें तो कोई गलत नहीं, कोई जिम, हाँ।
मैंने एक और इनका एक प्रोग्राम देखा था जिसमें आ, कई मतलब विचित्र एक स्थिति है कि कई सीनियर पुलिस अधिकारी इनके उसमें एज अ गेस्ट बनकर आते हैं।
हम्म।
मतलब अगर ये कोई एक पर्टिकुलर इन्होंने कुछ पीछे पता
तो उसमें उसमें गलत क्या है? मतलब मैं समझना चाह रहा हूँ। मेरा देखिए सवाल है कि सर्विस करते हुए क्या चीज़ें की जा सकती हैं और क्या चीज़ें नहीं की जा सकती। बॉडी तो बना सकते हैं, वो बना रहे हैं, बॉडी की नुमाइश भी कर सकते हैं, वो कर रहे हैं। हाँ, बंदूक नहीं लहरा सकते, ये सवाल मैंने आपसे पूछा। एथोराइज्ड बाइट नहीं दे सकते, ये सवाल मैंने आपसे पूछा। इसके अलावा वो कार्यक्रम कर सकते हैं, उसमें बुला भी सकते हैं चीफ गेस्ट, उसमें क्या दिक्कत है?
लेकिन सवाल ये उठता है ना कि सोर्स ऑफ इनकम अगर आप एक जगह से आप कर रहे हो तो आप उसके प्रति ईमानदार रहोगे ना, आप सरकारी अधिकारी हो, आप समझें।
तो वो क्या सोर्स ऑफ इनकम है या जनसेवा, मतलब धर्मार्थ कर।
नहीं मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता इतना गहराई से, लेकिन इतना मुझे पता है कि जो आप सरकारी अधिकारी के नाते जिस संस्थान से जुड़े हो, आप उसके प्रति आपकी लायबिलिटी सबसे पहले है।
हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है। हाँ, और नहीं है तो फिर वो सीनियर अधिकारी भी तो देखेंगे ना, वो क्या सो रहे हैं क्या?
फिर क्या तो वो नहीं देख रहे तो
ऐसा तो नहीं है ना?
अब वही बात है ना। अब सवाल ये उठता है, चलिए सोशल सर्कल की भी छोड़ दीजिए, आपने कहा है वो जिम, मैंने कहा जिम चला, वो ठीक है, हो सकता है कि वो भाई उनके परिवार में कोई चलाता हो तो वो एज अ वो रिप्रेजेंट ये कर रहे हो कि मेरा है।
हम्म।
कई बार ऐसा होता है, मान लीजिए ब्रदर के नाम से खुला हो, कोई इशू नहीं है, लेकिन दिक्कत वहां होती है जब किसी पार्टी में जाते हैं और वहां पर गन लहराते हैं।
बट जिम में तो दिक्कत नहीं है, जिम तो कोई भी, हाँ। हाँ, वो, वो ये इशू है, ये किस अथॉरिटी के तहत वो ऐसा कर रहे हैं और क्यों उसकी नुमाइश कर रहे हैं?
है ना? अगर हवाई फायरिंग हो जाए जो कि मतलब प्रतिबंधित है,
कई लोग तो ये भी कह रहे हैं कि इनका अगर वीडियो नहीं आता तो ये पता ही नहीं चलता, तो तो ये इससे पहले भी कई बार गए हैं। तो देखिए मैं बनाया होगा ऑब्वियसली उन्होंने लीक किया होगा कोई, अब ये तो है नहीं कि वो वीडियो हमारे पास अगर आया है तो वो इन्हीं के जानकारों की तरफ से।
तो वीडियो भी तो इनके जानकारों ने बनाया होगा। हाँ। सर्विस का क्या बैकग्राउंड, मतलब क्या इनका अभी तक का क्या हिसाब किताब है?
देखिए कई जो मुझे अभी पता चला है तिहाड़ जेल में ये थे और वहाँ पर भी इनके खिलाफ कंप्लेंट्स हुई है।
हम्म।
अब वो सीरियस नेचर की कंप्लेंट्स हैं, लेकिन अब उसमें भी कोई एक्शन नहीं हुआ या हुआ ये भी नहीं पता, लेकिन इतना पता है कि अभी वो एज एट प्रेजेंट वो तैनात हैं और ये सारी एक्टिविटी उनकी साथ में जारी है। आप जिम कर रहे हैं कोई बात नहीं, आपका जिम है कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपकी लेकिन अगर आपकी सोसाइटी में क्रिमिनल बैकग्राउंड के लोग आपसे जुड़े हुए हैं तो दाल में कुछ काला लगता है, पहली बात।
लेकिन लेकिन हम्म
दूसरी बात, अगर आप पार्टी में जाकर वो वेपन आपका या किसी और का है और आप लहरा रहे हैं तो वो एक इशू है। तो हम उसी इशू के, अगर वो ये ना करते तो शायद मुझे लगता है हम ये वीडियो भी ना बनाते।
चिराग चिराग एक, हाँ बिल्कुल, मेरा एक एक आखिरी सवाल, क्योंकि जितना मैं आपको जानता हूँ और जितना आप अब तक बीते दो ढाई दशकों से जो आप काम कर रहे हैं, जो स्टोरी आप कवर कर रहे हैं, आप कोई भी बात जब कहते हैं तो उसके पीछे आपका एक सोर्स जुड़ा होता है, चाहे वो उच्च अधिकारियों से बातचीत हो या कोई और सोर्स हो। आप दीपक शर्मा की इस पूरी कार्यशैली पर सवाल खड़े कर रहे हैं, तो मैं आपसे अगर सवाल पूछूं कि इस पर क्या कोई एक्शन होगा, क्या सीनियर अधिकारियों के दिमाग में ये बात चल रही है या उन तक ये बात पहुंची, उन्हें मालूम भी है या नहीं, तो इसका आपका क्या जवाब है?
नहीं मालूम है, उनको मालूम है, सीनियर अधिकारियों को बात बिल्कुल मालूम है, और जिस तरह से वीडियो वायरल हुआ है उससे तो सबको मालूम हो गई ये बात ये।
हम्म।
और ये वीडियो अगर ना आता तो शायद हम ये चर्चा भी नहीं कर रहे होते अनूप, जैसे हमने डिस्कस किया पहले। अब ये वीडियो आया, उन्होंने खुद लहराई है बंदूक।
नहीं, वीडियो तो एक आया, लेकिन उससे पहले भी पूरी कार्यशैली कार्यशैली संदिग्ध है ना। मिजाज समझ में नहीं आता, मतलब दीपक शर्मा का मिजाज समझ में नहीं आता कि वो यहाँ ज़्यादा हैप्पी हैं अपने इस मॉडलिंग इस उसमें, या सर्विस में ज़्यादा हैप्पी हैं, या सर्विस एक मुखौटा है और जिससे मॉडलिंग चमकती है, या मॉडलिंग एक मुखौटा है जिससे सर्विस चमकती है, क्योंकि दोनों ही चीज़ें ना, चीफ गेस्ट यहाँ से भी जाते हैं, कार्यक्रम यहाँ का भी होता है, दोनों चीज़ें बड़ी मिली जुली हैं।
अब ये तो देख, कई जगह चीफ गेस्ट जाते हैं, हम ये देखते हैं कि कई जो आसपास के जो लोग हैं जहाँ ये रहते हैं, ये अराउंड मंडोली इलाके के आसपास, मंडोली में जहाँ जेल है उसके आसपास रहते हैं, और कई लोग ये कई जगह एज अ चीफ गेस्ट भी जाते हैं, वो बुला सकते हैं।
हम्म।
देखिए वो हमें भी लोग बुलाते हैं, वो कोई ऐसा इशू नहीं है। इशू ये होता है कि अगर वहाँ जाकर आप कुछ चीज़ फ्लॉन्ट करें, ठीक है, आप वहाँ जाकर अगर किसी पार्टी में जा रहे हैं और अपनी पिस्टल आपकी अपनी है या किसी और की है या लाइसेंसी है गैर लाइसेंसी, आप उसको लहरा कर डांस कर रहे हैं, वो इशू होता है। और वो इनके साथ ही, मैं तो कई दिल्ली पुलिस के ऐसे अधिकारियों को जानता हूँ जिन्होंने हल्का सा इनडिसिप्लिन किया और उनको हटा दिया गया। राधे माँ का जिक्र मैं यहाँ करना चाहूँगा।
हम्म हम्म हम्म।
वो दिल्ली में एक पुलिस स्टेशन में एक एसएचओ की जानकार थी, तो वो आ गई थी थाने में और एसएचओ की चेयर पे बैठ गई थी।
उसकी चेयर पर बैठे हाँ हाँ बिल्कुल।
याद है आपको वो कहानी? हटा दिया था एसएचओ को इस बात पर कि आपने अपनी चेयर कैसे किसी को दे दी।
हाँ उस चेयर के लिए वो अपने चेयर की डिस्क्रिप्शन बिल्कुल।
तो मतलब आप देखिए कितनी डिसिप्लिन वाली बात होती है कि आप एक फोर्स से जुड़े हैं।
हम्म हम्म।
अगर आप फोर्स से जुड़े हैं तो आपको उसके कायदे कानून कायदे कानून मानने पड़ेंगे।
लेकिन वो सीनियर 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 अधिकारियों को
आप ऐसा नहीं हो सकता कि पुलिस की वर्दी आप और मैं पहन के घूमने लग जाएं, वो भी जो है वो उसके खिलाफ एक्शन होगा और हमारे खिलाफ भी होगा कि आपने पहन कैसे ली।
हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। और आ, हमें माइक ही शोभा देता है, वो पुलिस अधिकारी लेकर नहीं घूम सकते ठीक उसी तरीके से।
हम्म।
लेकिन चूंकि क्या बोलना है उससे पहले पता होना चाहिए कि क्या नहीं बोलना है। शायद ये जो फ़र्क है ये दीपक शर्मा इसमें थोड़ा सा चूक उनसे हो रही है कि क्या दिखाना है और क्या नहीं दिखाना है। जो नहीं दिखाना है वो दिख गया और जो दिखाना है वो छिप गया, और नतीजा ये हुआ कि अब कहीं ना कहीं गाज भी गिर सकती है, जिसका एक इशारा चिराग ने किया। बहुत बहुत शुक्रिया चिराग इस तमाम जानकारी के लिए आपका। यहाँ रुक रहे हैं लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए आज तक डिजिटल।